क्या लिखा मैट्रिलिटी मैट्रिलिटी प्रिंसिपल क्या कहता है यह देखते हैं मैट्रिलिटी मैट्रिलिटी मैट्रिलिट्रिंसिपल यह कहता है स्विंट्स तुमने वो कोलाप फिये है वो ड्यू आती है गूर्यणृ ड्यू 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 ड्र के बाद क्या है वो है डर के दर पर और गे जीत है डर के आगे तो पॉर सिकल प्रिंसिपल स्टे अ Am क्या slogan है काम की बात नो बकवास इस प्राइट है ओ गल्दी हो इस्टुइंट्स मैं यह सब पीता नहीं ना तो आप लोगों से पुश पुश के बनाता हूँ चलो काम की बात नो बकवास यह क्या है पिटा मेट्रेटी कॉंसेट मैटली कॉंसेट यह कहता है सारी इन्फॉर्मिशन अगर यूजर्स को दे दोगे तो वो तो कन्फ्यूज हो जाएगा क्योंकि वो एकांटिंग एक्सपर्ट नहीं है वो बेचारा क्या हो जाएगा कन्क्यूज हो जाएगा इसलिए सारी बातें बताने से का कोई फायदा नहीं उल्टा उसे नुक्सान शुरू हो जाएगा इसलिए केवल काम की बात काम की बात को बोलता है वो मैटिरिलिस्टिक का बोलता है मैटिरिलिस्टिक कहते हैं, material concept भी कहते हैं, कि only material information to the users will be informed, will be communicated to their, to the users. Is it clear? अब यहां पर एक बहुत बड़ा problem आगे, इतना बड़ा, इतना बड़ा problem आगे, what is material? What is material? तो इसका जवाब है कि everything is material, if absence of that information, absence of that information, will affect the decision of user or decision makers. अगर किसी चीज के छपाने से decision लेने वाले आदमी का decision change हो जाए, तो वो materialistic है. और अगर किसी चीज के छपाने से या देने से दोनों हालत में decision user का decision same रहे, तो इसका मलब materialistic नहीं था. मैं दोबार से बता रहा हूँ, accounting standard one ऐसा कहती है, क्या कहती है, कि अगर किसी चीज के बताने से, user का decision change हो जाए, और छुपाने से decision user change हो जाए, तो materialistic है, और किसी चीज के होने ना होने से अगर user कोई फर्ग नहीं करता तो उसके लिए material, बात clear हो यह आप लोगों को, तो इसलिए material is material की क्या परिभाश्या है, यह आप समझ में आ गया, यही चीज audit में भी आप पढ़ेंगे, ठीक है, यही meaning आप लोगों को, अब मैं वापस आता हूँ, अभी इस concept को खतम करने, कि अब हम लड़ाई कर्वाने जा रहे हैं, कहां जा रहे हैं, अभी अभी इनमें पढ़ा था, आपने सोचा होगा, मैंने तिन जल्दी full disclosure खतम कैसे कर दी, क्योंकि यहाँ पर मुझे शुरू करवानी थे, full disclosure और जो materiality है, क्या है students, इन दोनों में लड़ाई है वेटा, यह कहता है, सब कुछ बताओ, यह कहता है, काम की बात बताओ, तो पेपर में question आएगा, कि full disclosure का ultra principle को उन से है material, material किस से लड़ाई करता है, material की violation किसके साथ है, full disclosure की violation material किसके साथ है, यह बाते पेपर में आएंगे, सब्सक्राइब आगी आप लोगों को, clear हो गया, एंजी, ठीक है,